नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सिक्स की संस्कृत की किताब रुचिरा का नवमः पाठ, चैप्टर नाइन, Kridaspardha. क्रीड़ा खेल को कहते हैं और स्पर्धा प्रतियोगिता को कहते हैं, तो खेल की प्रतियोगिता। हुमा यूयम कुत्र गच्छत। हुमा कहती है कि तुम सब कहाँ जा रहे हो। इंदरः वयम विद्यालयं गच्छामः। इंदर कहता है कि हम सब विद्यालय जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं। फेकनः तत्र Kridaspardha सन्ति वयं खेलिष्यामः। फेकन कहता है कि वहाँ खेल प्रतियोगिताएं हो रही हैं, हम भी खेलेंगे। रामचरणः किं स्पर्धा केवलं बालकेभ्यः एव सन्ति। रामचरण पूछता है कि क्या खेल केवल लड़कों के लिए है, क्या प्रतियोगिताएं केवल लड़कों के लिए है। प्रसन्ना नहीं, बालिकाः अपि खेलिष्यन्ति। प्रसन्ना कहती है कि नहीं, लड़कियां भी, बालिकाएं भी खेलेंगी। फिर रामचरण कहता है कि किम यूयम सर्वे एकस्मिन् दले स्थ अथवा पृथक पृथक दले। रामचरण पूछता है कि क्या तुम सब एक ही ग्रुप में हो, एक ही दल में हो, या फिर अलग अलग दल में। पृथक पृथक का मतलब अलग अलग। फिर प्रसन्ना कहती है तत्र बालिकाः बालकाः च मिलित्वा खेलिष्यन्ति। वहाँ बालिकाएं, लड़कियां और लड़के मिलकर खेलेंगे, एक साथ खेलेंगे। फिर फेकन कहता है आम बैडमिंटन क्रीडायां मम सहभागिनी जूली अस्ति। हाँ, बैडमिंटन में मेरी साथी जूली है। फिर प्रसन्ना कहती है एतद अतिरिक्तम कबड्डी, निर्युधम, क्रिकेटम, पादकंदुकम, हस्तकंदुकम, चतुरंगम इत्यादि स्पर्धा भवन्ति। इसके अतिरिक्त, एतद अतिरिक्तम कबड्डी, निर्युद्धम जूडो को कहते हैं, क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल, हस्तकंदुकम, चतुरंगम चेस को कहते हैं। तो ये सारे खेल स्कूल में होंगे, इन सभी खेलों में प्रतियोगिता होगी, स्पर्धा होगी। फिर इंदर कहता है हुमे किम त्वं न क्रीडसि, तव भगिनी तु मम पक्षे क्रीडति। हुमा, क्या तुम नहीं खेल रही हो? तुम्हारी बहन तो मेरी टीम में खेल रही है, मेरी तरफ से खेल रही है। फिर हुमा कहती है नहीं, मह्यम चलचित्रम रोचते। नहीं, मुझे सिनेमा पसंद है, मुझे सिनेमा में रुचि है। परम अत्र अहम दर्शक रूपेण स्थास्यामि। वहाँ मैं दर्शक के रूप में रहूंगी। फिर फेकन कहता है अहो पूर्णः कुत्र अस्ति, किम सः कस्यामपि स्पर्धायां प्रतिभागी नास्ति। फिर फेकन कहता है कि ओह, पूरन कहाँ है, क्या वह किसी प्रतियोगिता में भाग नहीं ले रहा है। रामचरणः सः द्रष्टुम न शक्नोति। रामचरण कहता है कि पूरण वह देख नहीं सकता। तस्मै अस्माकं विद्यालये पठनाय तु विशेष व्यवस्था वर्तते, परं क्रीडाय प्रबन्धः नास्ति। पूरन चूंकि देख नहीं सकता, इसलिए उसके लिए हमारे विद्यालय में अलग से व्यवस्था है, विशेष व्यवस्था है, लेकिन खेलने के लिए कोई प्रबंध नहीं है। फिर हुमा कहती है कि अयम कथमपि न न्यायसंगतः, यह किसी प्रकार से न्यायसंगत नहीं है, फेयर नहीं है। पूर्णः सक्षमः परं प्रबन्धस्य अभावात् क्रीडितुं न शक्नोति। पूर्ण सक्षम है किंतु प्रबंध के अभाव के कारण खेल नहीं सकता। फिर इंदर कहता है अस्माकं तादृशानि अनेकानि मित्राणि सन्ति, वस्तुतः तानि अन्यासमर्थानि। हमारे ऐसे अनेक मित्र हैं, वास्तव में वे अलग तरीके से समर्थ हैं, डिफरेंटली एबल्ड हैं। फिर फेंकन कहता है अतः वयं सर्वे प्राचार्यं मिलामः, तं कथयामः, शीघ्रमेव तेषां कृते व्यवस्था भविष्यति। इसलिए हम सब प्राचार्य से मिलते हैं, प्रिंसिपल से मिलते हैं, उन्हें कहते हैं ये बात कि पूरण के लिए कोई व्यवस्था नहीं है, पूरण जैसे बच्चों के लिए खेलने की कोई व्यवस्था नहीं है, जल्दी ही उनके लिए व्यवस्था हो जाएगी। मुझे उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ आया होगा। इस पाठ में इस्तेमाल हुए सभी शब्दों के मतलब हिंदी और इंग्लिश में यहाँ पे हैं, आप एक बार ज़रूर रेफर करें। आइए हम प्रश्न अभ्यास देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न है उच्चारणम कुरुत, इन शब्दों का उच्चारण करना है। अहम आवाम वयम, माम आवाम अस्मान, मम अवयोः अस्माकं, त्वं युवाम यूयं, त्वाम युवाम युष्मान, तव युवयोः युष्माकं। दूसरा प्रश्न है निर्देशानुसारम परिवर्तनम कुरुत, जिस तरह कहा गया है उस हिसाब से उस तरह से परिवर्तन कीजिए। जैसे कि यहाँ अहम क्रीडामी को बहुवचन में परिवर्तन करना है। अहम क्रीडामी का मतलब मैं खेल रहा हूँ, तो इसे अगर बहुवचन में कहना होगा तो कहेंगे कि हम सब खेल रहे हैं, तो इसे बहुवचन में वयम क्रीडामः कहेंगे कि हम सब खेल रहे हैं। अगला है अहम नृत्यामि, मैं नाच रहा हूँ, इसका बहुवचन वयम नृत्यामः। उसी तरह त्वम पठसी, तुम पढ़ रहे हो, इसका बहुवचन यूयम पठत, तुम सब पढ़ रहे हो। युवाम गच्छत, तुम दोनों जा रहे हो, इसका एक वचन त्वम गच्छसि, तुम जा रहे हो। अस्माकम पुस्तकानि, हमारी पुस्तकें का एक वचन मम पुस्तकम, मेरी पुस्तक। तव गृहम, तुम्हारा घर का द्विवचन युवयोः गृहम, तुम दोनों का घर। अगला प्रश्न है कोष्टकात् उचितम शब्दम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इस ब्रैकेट में से सही शब्द चुनकर खाली स्थान को भरना है। पठामी, पठामी के साथ एक वचन लगेगा, इसलिए हमने अहम को चुना है। अहम पठामी, मैं पढ़ता हूँ। गच्छतः ये द्विवचन है इसलिए हमने युवाम को चुना, तुम दोनों जाते हो। तीसरा एतत् मम पुस्तकम, यह मेरी पुस्तक है। अगला है डैश क्रीडनकानि, तुम सबके खिलौने, युष्माकं क्रीडनकानि। डैश छात्रे स्वः, छात्रः छात्रे, छात्रे द्विवचन है इसलिए हम यहाँ द्विवचन को चुनेंगे। अहम आवाम, हम दो छात्र हैं। अगला प्रश्न है अधोलिखितानि पदानि आधृत्य सार्थकानि वाक्यानि रचयत। इन शब्दों के आधार पे सार्थक वाक्य बनाने हैं। तो पहला वाक्य बना यूयम शिक्षिकाम नंशत, तुम सब शिक्षिका को प्रणाम कर रहे हो। वयम चित्राणि रचयामः, हम सब चित्र बना रहे हैं। अगला है युवाम कथाम कथिष्यथ,
तुम दोनों कहानी कहोगे।
अहम दूरदर्शनं पश्यामि, मैं दूरदर्शन देख रहा हूँ। त्वं लेखं लेखिष्यसि,
तुम लेख लिखोगे।
आवाम पुस्तकं पठिष्यावः।
हम दोनों पुस्तक पढ़ेंगे।
अगला प्रश्न है पांचवा, उचित पदैः वाक्य निर्माणं कुरुत। सही शब्द चुनकर वाक्य निर्माण करना है। एतत् डैश पुस्तकम, एतत् मम पुस्तकम, यह मेरी पुस्तक है। डैश बुद्धि स्थिरा, तुम्हारी बुद्धि स्थिर है, तव बुद्धि स्थिरा। एषः आवयोः देवालयः, यह हम दोनों का देवालय है। एषा युवयोः शिक्षिका, ये तुम दोनों की शिक्षिका हैं। संस्कृतम अस्माकं भाषा, संस्कृत हम सब की भाषा है। एतानि युष्माकं चित्राणि, ये सब तुम सब की फोटो है। अगला प्रश्न है वाक्यानि रचयत, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। त्वम लेखम लेखिष्यसि, तो त्वम का युवाम हो जाएगा, युवाम लेखौ लेखिष्यतः, और बहुवचन में यूयम लेखान लेखिष्यथ। उसी तरह अहम वस्त्रम धारिष्यामि, आवाम वस्त्रे धारिष्यावः, वयम वस्त्राणि धारिष्यामः। अहम पुस्तकं पठिष्यामि, आवाम पुस्तके पठिष्यावः, वयम पुस्तकानि पठिष्यामः। सा फलं खादिष्यति, ते फले खादिष्यथः, ताः फलानि खादिष्यन्ति। मम गृहं सुन्दरम्, अवयोः गृहे सुन्दरे, अस्माकं गृहाणि सुन्दराणि। त्वं गमिष्यसि, युवां गमिष्यथः, यूयं गमिष्यथ। तो इस तरह से आप एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में वाक्यों को कन्वर्ट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है एक वचन पदस्य बहुवचन पदम, बहुवचन पदस्य एक वचन पदम च लिखत। एक वचन शब्द के लिए बहुवचन और बहुवचन शब्द के लिए एक वचन शब्द लिखना है। तो जिस तरह सह का ते, वह का वे सब, उसी तरह ताह का सा, ताह स्त्रीलिंग है तो ताह का एक वचन सा होता है, सा ते ताह। त्वम का यूयम, त्वम युवाम यूयम, एताः का एषा, ये बहुवचन है, इसका एक वचन, तव एक वचन है, इसका बहुवचन युष्माकम, तव युवयोः युष्माकम, अस्माकम का एक वचन मम, मम अवयोः अस्माकम, अस्माकम बहुवचन था, इसका एक वचन मम, और तानी का एक वचन तत्, तत्ते तानी। तो इस तरह से आप प्रश्न अभ्यास को पूरा कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। अगर आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।